कोशिश ऐसी करो कि हारते हारते कब जीत जाओ पता भी ना चले। और ऐसी ही कोशिश की थी इस महिला ने, जिनका नाम है jaswanti ben. इन्होंने अस्सी रुपए से lijjat papad बनाने की शुरुआत की और आज lijjat papad का एनुअल टर्नओवर अठारह करोड़ रुपए तक पहुंच चुका है। पिछले करीब छह दशकों से इस पापड़ ने लोगों के किचन में एक खास जगह बनाई है। सात महिलाओं द्वारा शुरू किया गया यह छोटा सा स्टार्टअप आज एक सक्सेसफुल ब्रांड बन चुका है। पंद्रह मार्च उन्नीस सौ उनसठ को मुंबई की jaswanti ben और उनकी छह सहेलियों ने मिलकर lijjat papad बनाने की शुरुआत की। इसे शुरू करने के पीछे इन सात महिलाओं का मकसद इंडस्ट्री शुरू करना या ज़्यादा पैसा कमाना नहीं था, बल्कि एक छोटा सा बिजनेस शुरू करके वो अपने परिवार के खर्च में हाथ बटाना चाहती थी। पापड़ बनाने की योजना तो बन गई, लेकिन इनके पास पापड़ बनाने के पैसे नहीं थे। एक शख्स से अस्सी रुपये उधार लेकर इन्होंने पापड़ बनाने की मशीन और कुछ ज़रूरी सामान खरीदा। पहले दिन पापड़ के केवल चार पैकेट बिके, लेकिन बेस्ट क्वालिटी की वजह से पापड़ की बिक्री दिन ब दिन बढ़ती गई। सात महिलाओं का ये समूह अब एक कोऑपरेटिव सिस्टम बन चुका था। इसके बाद अठारह साल से ज़्यादा उम्र वाली महिलाओं को lijjat papad से जोड़ा गया और पहले साल lijjat papad की एनुअल इनकम छः हज़ार एक सौ छियानवे रुपये थी। देखते ही देखते हजारों महिलाएं इस फेमस ब्रांड से जुड़ती गई। साल दो हज़ार दो में lijjat papad का टर्नओवर दस करोड़ रुपए तक पहुंच चुका था और जुलाई दो हज़ार इक्कीस में lijjat papad का टर्नओवर अठारह करोड़ रुपए तक पहुंच चुका है। lijjat papad की फैक्ट्री में आज पचास हज़ार से भी ज़्यादा महिलाएं काम करती हैं। पूरे भारत में lijjat papad की करीब पचासी ब्रांचेस है जो अठारह राज्यों तक फैल चुकी है। lijjat papad से जुड़ी महिलाओं को कई राष्ट्रीय पुरस्कारों से भी सम्मानित किया गया। दोस्तों, ये कहानी साबित करती है कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप मेल हो या फीमेल हो, पढ़े लिखे हो या अनपढ़ हो, मिडिल क्लास फैमिली से हो या एकदम ही गरीब परिवार से हो, अगर आपके अंदर सच्ची लगन और किसी भी काम को करने का बुलंद हौसला है तो फिर आप हर फील्ड में सक्सेसफुल बन सकते हैं। अगर कभी भी अपनी काबिलियत पर शक हो तो lijjat papad की इस कहानी को याद कर लेना, आपके अंदर अपने काम पर लगे रहने की हिम्मत अपने आप आ जाएगी। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और इस वीडियो को लाइक करना, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे लाखों का मोटिवेशन देता है। मैं हमेशा आपको इसी तरह इंस्पायर करता रहूँगा। Take care, good bye.